हाय गाइस, आज हम आप लोग को रोले की प्रमेय बताएंगे। रोले की प्रमेय कैसे सॉल्व की जाती है और इसमें कौन कौन से थ्योरम्स में कैसे यूज की जाती है, कौन कौन से टर्म लिखे जाते हैं, वो सब हम आप लोगों को बताएंगे। उसके लिए सबसे पहले हम एक फलन लेंगे। सबसे पहले हम एक फलन लेते हैं एफ एक्स। एफ एक्स बराबर लेते हैं x square minus 5x plus 6 और हमें फलन के अलावा इसमें एक अंतराल भी दिया जाता है x belongs to 2, 3, x belongs to 2, 3 और फलन दिया है x square minus 5x plus 6। तो हम इसके बाद जब हम फलन लिख लेते हैं और अंतराल लिख लेते हैं, उसके बाद हम इसका सबसे पहले क्या करवाते हैं, हम इसका अवकलन करवाते हैं। तो on differentiating with respect to x, दोस्तों हम इसका x के रिस्पेक्ट में अवकलन करवाते हैं तो f dash x आता है, f dash x मिलता है 2x minus 5, 2x minus 5 हमें मिल गया f dash x। उसके बाद हम सबसे पहला जो टर्म लिखते हैं वो होता है कि फलन एफ एक्स अंतराल x belongs to 2, 3 पर सतत होगा। और दूसरा हम पॉइंट लिखते हैं फलन एफ एक्स अंतराल x belongs to, इसमें दोस्तों हम ओपन क्लोज ब्रैकेट लेते हैं, लेकिन इसमें हम लेते हैं ओपन ब्रैकेट 2, 3 पर अवकलनीय होगा। ये जो दो पॉइंट्स हमने लिखे हैं यहाँ पर, ये मध्यमान प्रमेय और रोले की प्रमेय दोनों में सेम होते हैं। दोनों में जो दो पॉइंट दिए हुए हैं, ये दोनों पॉइंट क्या करते हैं, सेम लेते हैं। इसके पहले हमने एक वीडियो में डाला है मध्यमान की प्रमेय, अगर आप लोगों को मध्यमान प्रमेय देखना हो तो आप उस वीडियो में जाके देख सकते हैं। तो उसके बाद जब जो तीसरा टर्म है रोले की प्रमेय का, वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है F B equal to F A। अब यहाँ पर एफ बी और एफ ए क्या होता है दोस्तों, जो बी होती है वो हमारी सबसे लास्ट वाली लिमिट होती है और जो ए होता है हमारा पहला वाला लिमिट होता है। ए क्या होता है हमारा पहला वाला लिमिट और बी क्या होती है दूसरे वाली लिमिट। ठीक है दोस्तों, अब जब यहाँ पर एफ बी है तो एफ ऑफ बी की वैल्यू कितनी है 3, तो f of 3 is equal to f of 2। ये हमें प्रूफ करना होता है कि ये दोनों टर्म्स इक्वल हैं। तो जब यहाँ पर हम फलन में अपने जाते हैं तो जब यहाँ पर पूरे, जब x है तो यहाँ पर पूरे फलन में x था, अब यहाँ पर 3 है तो हम पूरे फलन में x जगह हम क्या रखेंगे 3। तो f of 3 जब रखेंगे पूरे फलन में x की जगह में 3 रखेंगे तो 3 का square minus 5 into 3 plus 6 equal to 2 का square minus 5 into 2 plus 6। तो 3 3 जा 9। उसके बाद हम दोस्तों कैलकुलेशन कर लेते हैं, minus 15 plus 6 equal to 4 minus 10 plus 6, दोनों मिला के 0 इक्वल टू 0, दोनों वैल्यू 0 आ गई, मतलब एफ बी बराबर एफ ए आ गई, एफ बी बराबर एफ ए आ गई। इसके बाद दोस्तों हम ऊपर का रफ किए दे रहे हैं कुछ, उसके बाद हम आपको बताएंगे कि इसके आगे का क्या होगा। इसके बाद हम निकालते हैं एफ डैश सी बराबर 0 करते हैं। ये भी टर्म बहुत इंपॉर्टेंट होता है रोले की प्रमेय के लिए, एफ डैश सी बराबर 0। तो यहाँ पर हम एफ डैश सी क्या लिखते हैं, हमारा एफ डैश एक्स निकला था 2x minus 5, 2x minus 5 निकला था यहाँ पर एफ डैश एक्स। तो यहाँ पर जब पूरे फलन में x था तो हमने x लिखा था। अब यहाँ पर हम क्या लिखेंगे x जगह में c, तो 2c minus 5 equal to 0। तो c की वैल्यू यहाँ पे निकलेगी c is equal to 5/2। c की वैल्यू क्या निकलती है 5/2। तो हम पहले चेक करते हैं c की वैल्यू जो होती है वो 2, 3 पर लाइज करती है कि नहीं। तो इसकी वैल्यू आएगी 2.5 समथिंग दोस्तों, इसकी वैल्यू आएगी 5/2 की वैल्यू आएगी 2.5। तो ये अंडर हम जब नंबर लाइन में जाएंगे तो 2 और 3 के बीच में आता है 2.5, इसका मतलब ये इसके बीच में आ रही है। तो हम इसके बाद लिखेंगे कि फलन एफ एक्स रोले की प्रमेय को सत्यापित करता है। इसके बाद हम लिखेंगे, उसके बाद दोस्तों हमको लिखना है फलन एफ एक्स सी बराबर जो हमारा सी का वैल्यू निकला है 5/2 अंतराल x belongs to 2/2, 3 पर रोले की प्रमेय को सत्यापित करता है। इस प्रकार आपकी रोले की थ्योरम पूरी खत्म हो जाती है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियो को लाइक करें। Thank you.